साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। अमूमन पे बैक टू सोसाइटी से किनारा करने वाले तमाम अधिकारी इस बात का रोना रोते हैं कि करना तो बहुत कुछ चाहता हूं लेकिन मुझे समय नहीं मिलता। इन तमाम सारे लोगों के लिए नजीर बने हैं 2012 बैच के पीसीएस ऑफिसर जो वर्तमान में महाराजगंज में एडीएम के बतौर काम कर रहे हैं। 2016 में जब वो अलीगढ़ की एक तहसील कोल में एसडीएम हुआ करते थे, तब उन्होंने अलीगढ़ और आसपास के क्षेत्रों के बच्चों के लिए CSM यानी कि सिविल सर्विसेज मार्गदर्शिका नाम से एक कोचिंग की शुरुआत की, जिसमें वो खुद भी पढ़ाते थे। अपर सांख्यिकी अधिकारी राजवीर सिंह शुरू से इस कोचिंग से जुड़े हैं और तमाम सारे उनके मित्र अधिकारीगण भी वहां पढ़ाने आते थे। फिर ट्रेंड एक बन गया कि उसी कोचिंग में पढ़े हुए वो छात्र जो पीसीएस में सिलेक्ट हो गए या जिन्होंने मेंस दे लिया, वो अन्य बच्चों को पढ़ाने लगे। पांच साल के बाद स्थिति ये है कि तकरीबन 200 बच्चों का चयन सिविल सर्विसेज मार्गदर्शिका से हो चुका है। फिलहाल CSM नाम की मुफ्त कोचिंग अलीगढ़ में एक मालवीय पुस्तकालय है, उसी की जगह में चल रही है। पहले कुछ नहीं हुआ करता था, वहां पर कच्ची जगह थी। धीरे धीरे टीन शेड का निर्माण हुआ, बच्चों के बैठने के लिए व्यवस्था हो गई, लेकिन अभी भी तपते टीन शेड के नीचे तकरीबन 300 से 400 बच्चे बैठ करके अधिकारी बनकर समाज की सेवा करने का सपना देखते हैं। स्वाभाविक तौर पर इसमें तमाम वो बच्चे हैं जिनके पास दिल्ली, लखनऊ, इलाहाबाद जैसी जगह पर जाकर पढ़ने के लिए पैसे की व्यवस्था नहीं है। अभावग्रस्त ये बच्चे इस कोचिंग को तो धन्यवाद देते ही हैं, साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि अगर हमारा सिलेक्शन होता है तो हम पे बैक टू सोसाइटी करेंगे। अलीगढ़ में इस समय एडीएम सिटी हैं राकेश कुमार पटेल, क्योंकि वो भी इसी विचारधारा के हैं कि अपने काम के दौरान समय निकाल करके न सिर्फ लिखते पढ़ते हैं बल्कि मानववादी सोच के तहत लोगों की मदद भी करते हैं। तो अलीगढ़ यात्रा के दौरान उन्होंने मुझे इस कोचिंग से न सिर्फ रूबरू कराया बल्कि मेरे साथ में चल करके वहां किस तरह से बच्चे पढ़ते हैं उसकी भी जानकारी दी। तो नेशनल जनमत के दर्शकों तक ये वीडियो मैं इसलिए पहुंचा रहा हूं ताकि आपके लिए एक नज़ीर बन सके कि काम करने वालों के लिए समय कोई बाध्यता नहीं होती। 24 घंटे उनको भी मिलते हैं जो समय का रोना रोते हैं, 24 घंटे उनको भी मिलते हैं जो अपना काम करते हुए भी पे बैक टू सोसाइटी के लिए काम करते हैं। मेरे साथ राजवीर सिंह जी हैं, अपर सांख्यिकी अधिकारी के पद पर तैनात हैं और वास्तव में जो समाज को पे बैक देने की बात होती है वो आप कर भी रहे हैं। आज संडे का दिन है, यहाँ आप छात्रों के बीच में हैं, तो अमूमन ऐसा होता होगा कि संडे यहीं बीतता होगा।
सर ये जब से संस्थान सर ने शुरू किया था, आदरणीय पंकज सर ने, तो मुझे छः साल हो गए इससे जुड़े हुए और छः साल मैं कोई भी ऐसा संडे नहीं रहा जो मैंने अपने घर और परिवार के साथ बिताया हो अब तक।
कैसा फील करते हैं जब बच्चों के बीच में रहकर घर जाते हैं तो संतुष्टि होती है कि कुछ कर रहे हैं समाज के लिए?
यहाँ आने की और यहाँ पढ़ाने की और इन लोगों के बीच में रहने की जो संतुष्टि मिलती है ना, वो हो सकता है कि अगर मैं आ, आज के दिन हो सकता है दस पाँच हज़ार रुपये भी कमा लेता कहीं कहीं प्राइवेट पढ़ाता तो उससे भी नहीं मिलती। ये उससे ज़्यादा बढ़ कर के हमें संतुष्टि मिलती है, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनके पास न तो रहने के लिए जगह होती है, न किताबों खरीदने के लिए पैसा होता है। और जो ऐसे बच्चे, जैसे अभी अभी पीयूष ने बताया कि जो एसडीएम पंक वो वो गए हैं आपके गोपाल शर्मा, उनके गरीब, इतने गरीब परिवार से वो बच्चा है कि अब क्या बताऊं, उसके बाद किताबें खरीदने के लिए पैसा नहीं था। तो ऐसे लोगों के लिए काम करके उनको लगता है कि उनकी सात पीढ़ी तक सुधर रही है और आने वाले टाइम में उनके जो छोटे बड़े भाई बहन और जो परिवारजन हैं सब उन्होंने सिविल सर्विसेज की तैयारी में लगा दिए हैं। उनकी बहन, उनके भाई, ये सब बच्चे यहाँ भी आते हैं। और इस गर्मी में तप करके, आज का वाक़या मुझे याद है उस दिन का कि जब ये बहुत भयंकर बारिश हो रही थी और मेंस की हम तैयारी करा रहे थे, टेस्ट सीरीज यहाँ मेंस की अलग चलती है, तो बहुत बारिश हुई थी, तो वो बच्चा इतना पैंट चढ़ा करके आया और चप्पल पहन करके, मेरे दो ही शब्द थे, मैंने कहा तुम जरूर एसडीएम बनोगे, क्योंकि आपदा की, की जब स्थिति होती है तो आपको ज़रूरत होती है कि आप अपना आगे जा कर के काम करें। तो वो शब्द काम भी किए और उस बच्चे ने बहुत मेहनत की, साढ़े सत्रह अठारह घंटे उसने पढ़ाई की है।
इस समय कितने स्टूडेंट्स हैं?
इस समय है करीब चार सौ स्टूडेंट्स हैं जो अभी यहाँ बैठे हुए हैं। मतलब उसका प्रोसेस ये है कि हम लोग पहले एक एंट्रेंस टेस्ट लेते हैं और उसको न्यूज़पेपर में सब प्रकाशित किया जाता है कि क्या डेट होगी और कैसे फॉर्म मिलेगा।
प्रोसेस क्या है, कैसे यहाँ आते हैं?
फॉर्म भी निःशुल्क होता है, परीक्षा का पेपर भी निःशुल्क मिलता है, यहाँ सब कुछ निःशुल्क होता है। पे, पेपर होता है, उसके बाद मेरिट बनती है, फिर हम एक इंटरव्यू सेशन करते हैं इन लोगों के साथ, उसके बाद शॉर्ट लिस्ट करके। और इसके अलावा भी कुछ अलग से और ज़्यादा गरीब बच्चे आते हैं, कहीं दूर से भी आते हैं, जैसे कन्नौज के भी रहने वाले बच्चे हैं, हमीरपुर से हैं, सुल्तानपुर से हैं, लखीमपुर खीरी से हैं।
पूरे प्रदेश के बच्चे हैं।
हाँ, पूरे प्रदेश बच्चे थे सर।
हाँ हाँ जी सर, आपके सहारनपुर से हैं, मेरठ से हैं, मुजफ्फरनगर से हैं, कई सारे जनपद।
गोंडा
अभी ये जो पीयूष जो बता रहे थे, ये डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर के रहने वाले हैं। तो बहुत अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के बच्चे हैं, कुछ तो बच्चे आपके अलग स्टेट के भी हैं, एमपी के, इंदौर से भी हैं, तो कई सारे स्टेट से भी, बिहार से भी हैं बच्चे जो ऑनलाइन हमसे जुड़े हुए हैं।
रिंकू सहयोगी जी मेरे साथ में हैं, शुरुआत से इस कोचिंग से जुड़े हैं, पूरा मैनेजमेंट देखते हैं। अभी बात जो बातचीत हो रही थी, बताया कि अभी जो फर्श दिख रहा है ये सीमेंटेड है, इससे पहले बता रहे थे कि कच्चा था।
हाँ।
किस तरह का, किस तरह शुरुआत हुई यहाँ?
सर शुरुआत ये हुई थी 2015 में adm pankaj verma मेरे कोल तहसील में आए थे, तो उनसे वार्ता हुई, तो पंकज सर बोले मैं आपके यहाँ से अधिकारी देता हूँ तो तुम कुछ करोगे? तो मैंने सर ये तो हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे अलीगढ़ जनपद से अधिकारी बनेंगे, पीसीएस बनेंगे, आईएएस बनेंगे, तो मेरे तो गौरव के लिए बात होगी। और मैंने सर को वचन दिया हूँ और इस कोचिंग में हमेशा वचन देता हूँ, जब तक ये संस्था रहेगी मेरे जो भी जो भी जो भी योगदान है, जो भी मैं कर सकता हूँ पैसे से लेके आर्थिक से जो भी शारीरिक मेरा है सारा योगदान हमेशा सिविल सर्विस मार्गदर्शिका के लिए रहेगा।
इन छः सालों में कितना बदलाव देखते हैं इस जगह?
हाँ हाँ, एक वक्त वो था कि सारे बच्चे कोल तहसील में पढ़ते थे सुबह सात बजे से लेके पाँच बजे तक संडे को। पंकज सर स्वयं अपनी क्लास लगाते थे और राजवीर सर जुड़े, राघवेंद्र सर जुड़े और और अदर तहसीलदार जितने भी को, कोचिंग्स में थे सब सबने बहुत अच्छे डेडिकेशन से पढ़ाया। और उसका परिणाम ये हुआ 2018 में पंकज सर का जब ट्रांसफ़र हो गया तो बच्चों को तहसील से हट गए। तो हटने के बाद पंकज सर ने ये शेड को स्थापना करवाई, कैसे मैनेजमेंट करके गया। तो जब सर चले गए तो यहाँ सब कच्चा था और यहाँ बैठने के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी। राजवीर सर और मैं दोनों मिलकर, हम दोनों ने मिलकर यहाँ पर बच्चे का जब, और उस समय प्रीलिम्स था 2018 का, तो हम बोले अब कैसे हो, तो फिर मैंने टेंट से पट्टियाँ ला ला के बच्चों को बिछाया और बच्चों को फर्श पर कच्चे में नहीं बैठने दिया। मैंने आपको ऑफिसर्स बनना है, ये मेरी लाइबिलिटी बनती है, जिम्मेदारी बनती है। पंकज सर नहीं है तो रिंकू भैया हैं और रिंकू भैया हमेशा इस संस्था के लिए खड़े रहेंगे। और सर मैंने 2017-18 में करीबन दो से ढाई लाख रुपए का मटेरियल फ्री भी दिया हूँ और मेरा साल का खर्चा सर करीबन सर करीबन दो लाख रुपए करीब टेस्ट सीरीज़ में और बच्चों के पेयर्स में हर चीज़ में मैं करता हूँ और करता रहूँगा। ये सहयोगी परिवार की तरफ से एक सांत्वना है कि भाई कैसे भी करके बच्चे जो ना पढ़ पाएँ, जिनके पास कोई भी चीज़ नहीं है। और मोहन कपूर ये जो बच्चा है ये तो बहुत ही खैर गांव से आया और मगर मैंने कि मैं हूँ, भाई है, कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ।
अच्छा, एक एक चीज़ बता दीजिए, तमाम सारे लोग जो सोचते हैं कि पैसा कमा लेंगे तो ज़्यादा सुकून आएगा, जब यहाँ पर खर्च करते हैं पैसा तो उससे कितना सुकून मिलता है?
हाँ। नहीं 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 सर, पैसा सुकून की बात नहीं सर, पैसा तो मैंने पैसे में ही आके खोली है। मैं रॉयल फैमिली से हूँ, मगर मेरे को कभी सेटिस्फेक्शन नहीं मिला पैसे से। मगर मुझे ऐसा लगता है कि जो चीज़ मेरे अलीगढ़ में नहीं हो पाई, अगर वो व्यवस्था चालू हो जाती है और दुनिया से पूरे बिहार से पीसीएस बनते हैं, अगर यूपी से अलीगढ़ से पीसीएस बनना शुरू हो जाए तो मेरे लिए बहुत गौरव की बात होगी सर।
आपने बताया कि 2016 से आप इस संस्थान से जुड़े हुए हैं, कैसे यहाँ पर कोचिंग दी जाती है, कौन लोग पढ़ाने आते हैं?
जब 2016 में सबसे पहले इस कोचिंग का एक एडवर्टाइज आया था न्यूज़पेपर में कि तहसील कोल में डॉक्टर पंकज कुमार वर्मा सर थे एसडीएम उस समय, उन्होंने निकाला था कि जो बच्चे गरीब हैं, जो कि बाहर जाके दिल्ली इलाहाबाद जाके अफोर्ड नहीं कर सकते कोचिंग के लिए, सिविल सर्विस की तैयारी के लिए, उन्होंने ये शुरू किया था। तो इसकी जो पहली क्लास हुई थी वो 20 नवंबर 2016 को हुई थी। तो जब सर ने बुलाया था 20 नवंबर 2016 को, तो मुझे तो ए बी सी डी भी नहीं आती थी सिविल सर्विस की, लेकिन सर के गाइडेंस में सर ने पढ़ाया। यहाँ और भी ऐसे थे, डॉक्टर वो हिमांशु वर्मा थे, एक विभा श्रीवास्तव मैम थी नायब तहसीलदार, राजकुमार गुप्ता सर थे, राजवीर सर हैं, इन लोगों ने पढ़ाया। उसका परिणाम ये हुआ कि मैंने 2018 में फर्स्ट अटैम्प्ट दिया पीसीएस का, मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट प्री क्वालिफाई हो गया। मेंस दिया, मेंस का मेरा 20 नंबरों से इंटरव्यू कॉल रह गया। फिर मैंने 2020 का भी यहाँ मेंस लिखा 2021 का भी, और इस बार शायद उम्मीद है कि इस बार मेरा श्योर सिलेक्शन हो जाएगा। क्यों
कभी ज़रूरत नहीं हुई कि जो महंगी महंगी कोचिंग्स हैं फाइव स्टार टाइप की, वहाँ जाने की ज़रूरत पड़े?
नहीं सर, देखो वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं। पहले बात तो इतना हम अफोर्ड नहीं कर पाते कि वहाँ दिल्ली इलाहाबाद जा सकें, क्योंकि हमारी जो पृष्ठभूमि है, बैकग्राउंड है, वो प्राइमरी स्कूल है और गांव, गांव से हम बिलोंग करते हैं। इतना भी ना तो हमारे घर के आर्थिक संसाधन इतने मजबूत हैं कि हमें दिल्ली और इलाहाबाद जाके तैयारी करा सकें, है ना। इसीलिए सबसे अच्छा संस्थान, क्योंकि यहाँ एक तो सेलेक्टेड लोग हैं, अनुभवी व्यक्तियों का द्वारा यहाँ क्लासेस लिए जाते हैं, वही चीज़ें पढ़ाई जाती हैं जो कि सिविल सर्वेंट बनने के लिए काम आई आती हैं। ठीक है, कोचिंग सेंटर में क्या होता है, पैसे ले लिए जाते हैं, नौ महीने तक कोचिंग होगी, उसके बाद आपको नहीं कोई पूछने वाला। यहाँ टीचर्स अपने आप रेस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं कि आपने पेपर किया नहीं किया, कितना स्कोर रहा आपका और आपने नोट्स बनाए या नहीं, प्रॉपर एक एक बच्चे का चेक किया जाता है।
कैसा एक्सपीरियंस है यहाँ का?
सर अच्छा है और मैंने यही कोचिंग से रह के स्टार्टिंग की और यहीं से मैंने 2020 का मेंस लिखा है और मैंने 21 का भी, यूपी पीसीएस का मेंस, एसीएफ का मेंस भी यहीं से लिखा है।
ये टीन साइड में तपती हुई उसमें धूप में बैठी रहती हैं, लगता नहीं है कि इससे दिक-, कुछ दिक्कत है?
नहीं सर, नहीं लगता, रिजल्ट मिल रहा है हमारा, अच्छा हो रहा है तो नहीं लगता अच्छे से।
रिजल्ट मिलना जरूरी है।
जो भी सीखा है वो यहीं पर आके सीखा है। ए बी सी डी भी नहीं पता थी। प्री की तैयारी, मेंस की तैयारी, मैंने फर्स्ट टाइम मेंस दिया है, 2017 से जुड़ी हुई थी और फाइनली हो गया।
अच्छा, जैसे अभी बता रहे थे यहाँ पे कि जो टीचर्स होते हैं वो आप ही लोगों के बीच में से निकल के आते हैं,
यस सर, जो भी मेंस दे चुके हैं या इंटरव्यू दे चुके हैं वही लोग पढ़ाते हैं।
मतलब यहाँ पर पे बैक टू सोसाइटी का जो कॉन्सेप्ट है वो पूरी तरीके से दिखाई दे रहा है। जो बच्चे यहाँ से पढ़ते हैं उसके बाद वो लोग अगर मेंस क्वालिफाई कर लेते हैं या फिर कहीं नौकरियों में पहुँच जाते हैं तो इन बच्चों को वो फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पढ़ाने के लिए भी आते हैं। आप कहाँ से हैं?
सर मैं अलीगढ़ ज़िले से ही हूँ और मैंने 2020 का अपना पहला प्रयास दिया था। उसमें सर मैं साक्षात्कार में पहुँचा था। अब ये मेरा दूसरा प्रयास है, दूसरा मैं मेंस देकर आया हूँ। अभी सर परिणाम के सर प्रतीक्षा में हम लोग।
थोड़ा सा बैकग्राउंड बताइए कि मैं जानना चाहता हूँ किस तरह के बैकग्राउंड के लोग यहाँ आते हैं पढ़ने।
जैसे सर मैं अपनी बात करता हूँ, मेरे फादर्स नहीं हैं और बहुत ही गरीब घर से मैं बिलोंग करता हूँ। 2018 में मैंने अपना पहला प्रयास दिया था और मैं इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई किया था। दो नंबर से मेरा फाइनल सिलेक्शन रुका था। उसके बाद मैं 2019, 2020, 2021 लगातार मैंने मेंस लिखा। 2020 में मैं आईएएस प्री भी क्वालिफाई किया।
अच्छा,
अभी असिस्टेंट प्रोफेसर का जो एग्ज़ाम है वो भी मैंने क्वालिफाई किया है, उसका भी इंटरव्यू है। और भी कई सारे एग्ज़ाम जैसे नेट हो गया या कोई और एग्ज़ाम हो गया, हम लगातार क्वालिफाई कर रहे हैं। क्योंकि जो शुरुआत हुई थी, जिस तरह से हमको पढ़ाया गया था, पंकज सर खुद पढ़ाते थे, उनके साथ कई लोग थे, जैसे राजकुमार गुप्ता सर थे, नायब तहसीलदार थे, विभा मैडम थी, वो भी नायब तहसीलदार थी, जयप्रकाश नारायण सर थे, न्यायिक तहसीलदार थे, राजवीर सर हैं वो, तो लगातार ऐसे लोग जो इस परीक्षा को निकाल के आए हैं, उन्होंने हमें पढ़ाया, सही गाइडेंस दी और यहाँ तक है कि हमें, मुझे पर्सनली और कई अन्य लोगों को किताबें भी मुफ्त दी जो अफोर्ड नहीं कर सकते थे। और अब चूँकि हम इस काबिल हो गए हैं कि अब सिलेक्शन की कतार में हैं, हम भी उसी चीज़ में लगे हुए हैं। मैं भी अब ज्योग्राफी, क्योंकि मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट रहा है, उसे यहाँ लगातार पढ़ा रहा हूँ पिछले कई सालों से।
आपने अभी किताबें देने की बात कही, तो मैं नेशनल जनमत के उन दर्शकों तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं कि जो वास्तव में समाज सेवा करना चाहते हैं, लोगों तक मदद पहुंचाना चाहते हैं। मैं यहाँ का एड्रेस दे दूंगा, पुस्तकें ज़रूर उपलब्ध कराएं, ऐसे संस्थानों को ज़रूरत है आप लोगों के सहयोग की। आपका नाम?
सर मेरा नाम मनिंद्र सिंह है।
एक चीज़ ईमानदारी के साथ बताइएगा, जब भी इस तरह के इंटरव्यूज़ में सामने लाता हूँ तो लोगों के मन में सवाल होता है कि पता नहीं इस तरह की कोचिंग से सिलेक्शन हुआ या बाहर से कहीं से पढ़ लिख गए लोग, तो वास्तव में इसी कोचिंग की दम पर सिलेक्शन हो रहा है?
सर सबसे बड़ी बात तो ये है कि छः साल मेरी शादी को हो गए और मेरी एकेडमिक्स छोड़े हुए 2009 में मैंने ग्रेजुएशन किया था।
अच्छा।
तो तब से लेके अब तक मेरे पास तो अवसर ही नहीं था कि मैं सिविल सर्विसेज के बारे में सोच सकूं।
हम्म,
तो मेरे दरवाजे पे आई ये आवाज़ की करो भाई सिविल की तैयारी, तो वो उस मीडियम से मैं जुड़ा यहाँ पे आके।
हम्म,
और पंकज सर ने जिस तरीके से हम लोग को नर्चर किया है, मैं 2021 का मेंस लिख के आया हूँ, 2019 का लोअर पीसीएस भी दिया था।
अरे वाह। एक बात ये फिर से रिपीट करिए, 2009 में ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई थी, उसके बाद कोई तैयारी नहीं की,
हाँ, मेरी 2009 तैयारी नहीं, कभी कोई यही नहीं था कि आइडिया कि कैसे, मन तो बहुत था कि सिविल सर्विसेज कुछ हो जाए।
फिर, फिर तैयारी कब से शुरू की?
ये जब 2017 में यहाँ से जुड़े हैं, जब सर ने इनिशिएटिव लिया, तो इस तरीके से जब यहाँ पे आके शुरुआत हुई तो पता लगा कि यार ये तो मेरे दरवाजे पे आया है कि करो यार सिविल की तैयारी।
हम्म,
और आज उस नतीजे की बात यह है कि 2021 का मैं मेंस एग्जामिनेशन लिख के आया।
मैंने जो बेसिकली ऑब्ज़र्व किया है CSM में आके राजवीर सर ने और बाकी जो जितने भी हमारे सीनियर्स हमें पढ़ाते हैं वो यहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि वो हमें फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते हैं। उनका कोई मोटिव नहीं है कि हमें कहीं से सैलरी आ रही है, हमारा कोई वेजेस है, पर वो जो एक डेडिकेटली जो हमें पढ़ा रहे हैं उसका बाकी सारे बच्चों को बहुत इफ़ेक्ट हो रहा है, बहुत उस पर इफ़ेक्ट भी पड़ रहा है।
सर यहाँ पे मेरी एक कजिन सिस्टर थी, उसका सिलेक्शन हुआ, आज वो बिहार में जेई है।
पैसा तो नहीं ले लिया जाता साइड से?
नहीं सर, दो सौ रुपये मतलब कार्ड बनाने का लिया जाता है जिससे हमें यहाँ पर प्रवेश मिल सके।
मैं 2017 से इस कोचिंग से जुड़ा हुआ हूँ। इस कोचिंग से जुड़ने के बाद मुझे ये लगा कि कोचिंग ना सिर्फ अच्छी तैयारी कराती है बल्कि अच्छे दोस्त भी प्रोवाइड कराती है। सारे जो फ्रेंड्स खड़े हैं वो मेरे अच्छे दोस्त हैं। उसके बाद ही इस कोचिंग का एक परिणाम ये था कि मेरा क्लासमेट गोपाल शर्मा एसडीएम बना 2018 के बैच में। इसके साथ ही मैंने भी लोअर पीसीएस का प्रीलिम्स और मेंस क्वालिफाई करा। साथ ही मैं एमपी पीसीएस का मेंस भी दे चुका हूँ मैं 2019 वाला, और इसी के साथ 2021 में यूपी पीसीएस का भी मेंस दिया है। मैं एक साधारण परिवार से आता हूँ, मेरे पिताजी मार्केटिंग की जॉब करते हैं प्राइवेट सेक्टर में।
कितने घंटे कोचिंग चलती है?
ये चलती है सर, सुबह को चलती है सात बजे से ग्यारह बजे तक चल जाती है, कभी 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 शाम को चल जाती है दो तीन बजे तक, लेकिन ये खुलता शाम तक पाँच बजे तक है, टीन शेड आठ बजे।
और लाइब्रेरी में पुस्तकें भी सारी मौजूद हैं?
हाँ, पुस्तकें हैं कुछ कुछ नहीं मिलता थी तो लोग अपने अपने लेके आते हैं।
अच्छा, लेकर आओ।
ऑफिसर्स पैदा करने की फैक्ट्री अगर इस जगह को ये कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। पूरे देश में जब आप घूमते हैं तो पॉजिटिविटी भी मिलती है और समाज के लिए काम करने वाले लोग भी मिलते हैं। बस आंखें खोलकर देखना होता है और आप उसमें क्या योगदान कर, कर सकते हैं वो भी आपको समझना होता है। मैं उम्मीद करता हूं कि अभी तकरीबन 200 सिलेक्शन हुए हैं, विभिन्न क्षेत्रों में, विभिन्न नौकरियों में तकरीबन 200 सिलेक्शन यहाँ से हो चुके हैं।
हाँ,
इन सिलेक्शंस की दर आगे बढ़ेगी। आप लोग भी सहयोग कर सकते हैं। मैं पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान।